हेलो बच्चों, डिजी लेसन्स ऑफ नवांकुर में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। आज हम विषय हिंदी के अंतर्गत विविध प्रश्नावली भाग एक का अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं विविध प्रश्नावली भाग एक। प्रश्न क्रमांक एक, चित्र देखकर नाम बताओ। गाय, मछली, कबूतर, साइकिल, जहाज़ और हवाई जहाज़। प्रश्न क्रमांक दो, किन्हीं पाँच फूलों के नाम बताओ। उत्तर है बेला, गुलाब, जूही, चंपा, चमेली। प्रश्न क्रमांक तीन, किन्हीं पाँच फलों के नाम बताओ। पाँच फल, सेवफल, केला, आम, अंगूर और अनार। प्रश्न क्रमांक चार, किसी पालतू पशु के बारे में बताओ। गाय एक पालतू पशु है। तो देखते हैं नंबर एक, गाय एक बहुत ही उपयोगी पशु है। नंबर दो, इसका दूध गुणकारी होता है। नंबर तीन, गाय के दूध से दही, मट्ठा, घी, मावा व कई तरह की मिठाइयाँ बनती हैं। नंबर चार, यह काली, सफ़ेद, लाल व चितकबरी कई रंगों की होती है। नंबर पाँच, यह घास भूसा और चारा खाती है। नंबर छः, गाय के गोबर से कंडे बनते हैं जो ईंधन का काम करते हैं। नंबर सात, गौमूत्र से औषधि बनती है। नंबर आठ, गाय का बछड़ा बड़ा होकर खेती के काम आता है। नंबर नौ, गाय की हम पूजा करते हैं। नंबर दस, गाय को हम गौ माता कहकर बुलाते हैं।
प्रश्न क्रमांक पाँच, नीचे लिखे जानवरों की आवाज़ निकालकर बताओ। उत्तर है बकरी, कोयल, कुत्ता। बकरी कैसे बोलती है? मैं। कोयल कुहू कुहू। कुत्ता भौं भौं। प्रश्न क्रमांक छः, बरसात के दिनों में क्या क्या उपयोग करते हैं? उत्तर है, बरसात के दिनों में रेनकोट और छाता का उपयोग करते हैं। अब आया प्रश्न क्रमांक सात, शेर और चूहे की चित्रकथा को सुनाओ।
किसी जंगल में एक शेर रहता था। एक दिन वह अपनी गुफा के बाहर सो रहा था कि अचानक जंगल में एक चूहा आया और शेर की पीठ पर घूमने लगा। चूहे के घूमने से शेर की नींद खुल गई और शेर को गुस्सा आ गया। उसने चूहे को अपने पंजे में दबोच लिया। चूहा बोला, ची ची चिप, मुझे छोड़ दो, मैं कभी आपके काम आऊँगा। यह सुनते ही शेर बोला, अरे तू छोटा सा चूहा मेरे किस काम आएगा? चूहा बोला, शेर दादा, मैं वादा करता हूँ, एक दिन मैं आपके काम अवश्य आऊँगा। शेर बोला, ठीक, अगर तू कहता है तो मैं छोड़ देता हूँ। कुछ ही दिनों बाद उसी जंगल में एक शिकारी आया और जाल फैलाकर ऊपर पेड़ पर बैठ गया। शेर शिकारी के फैलाए हुए जाल में फंस गया और ज़ोर से दहाड़ मारकर चिल्ला दहाड़ने लगा, बचाओ बचाओ। शेर की आवाज़ सुनकर चूहा दौड़ा दौड़ा आया और शिकारी द्वारा फैलाए हुए जाल को काटने लगा। देखते ही देखते चूहे ने पूरा जाल काट दिया और शेर बाहर आ गया। शेर बहुत खुश हुआ और चूहे को अपनी पीठ पर बैठा लिया। शेर और चूहे की मित्रता हो गई। बच्चों, कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। जो जब जिसकी आवश्यकता हो वही बड़ा होता है। ठीक है, आपको कहा।
पसंद आई होगी। तो बच्चों, अभी तक आपने जो कुछ सुना उसको अपनी कॉपी पर लिखना भी है और याद करना है। Thank you बच्चों, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।